So hey guys welcome back to the new video. So आज का वीडियो अपना होने वाला है Honda Hornet 2.0 के बारे में, ग्लॉसी ब्लैक कलर। आज के वीडियो में अपन लोग कवर अप करने वाले हैं इस पर्टिकुलर कलर की ना आप लोगों की तरफ से काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही थी, तो यहाँ पे ब्लैक के साथ रेड वाला एक हाईलाइट देखने को मिल जाता है स्टिकरिंग में। कलर ऑप्शन की बात करते हैं तो टोटल चार कलर ऑप्शन लाइनअप में अवेलेबल रहते हैं, बट चार में से सिर्फ एक ही आपको ग्लॉसी फिनिश में अवेलेबल रहेगा। इसके अलावा एक हो जाता है मैट मरून, मैट ब्लू और मैट ब्लैक या फिर मैट ग्रे, और ये हो जाता है अपना फोर्थ और last colour option glossy black वाला। सो इस टाइप से टोटल चार कलर ऑप्शन है। प्राइसिंग की बात करते हैं, so on road Jaipur Hornet 2.0 cost करने वाली है वन पॉइंट सिक्स फाइव, एक लाख पैंसठ हज़ार ऑन रोड जयपुर। अब हॉर्नेट के साथ ही सेम इंजन के साथ C B two hundred X भी अवेलेबल रहता है, जो कि एक थोड़ा सा एडवेंचर कैटेगरी वाला उसमें से ना एक शेप भी रहता है बाइक का और कैटेगरी भी एडवेंचर वाला फील उसमें आता है। स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो, क्या कुछ हॉर्नेट में आप लोगों को मिल जाने वाला है। तो लाइटिंग सेटअप ओवरऑल यहाँ पे मिलता है अपने को एलईडी में विथ हजार्ड, तो हजार्ड भी कंपनी से ही मिल जाएगा। इस टाइप से एलईडी में इंडिकेटर है, होंडा की मार्किंग फ्रंट हेड पे, नंबर प्लेट होल्डर भी आपको ऊपर ही मिल जाता है। इस टाइप से ये हेडलैम्प सेटअप है। इग्निशन ऑन करते हैं तो इग्निशन के साथ ये साइड वाला जो डीआरएल वाला पार्ट है ये आपका ऑन रहेगा। ड्यूल कंपार्टमेंट ये है, हाई बीम लो बीम वाला पूरा सेटअप, लाइटिंग का थ्रो भी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट यहाँ पे मिल जाता है। सस्पेंशन देखते हैं तो अपसाइड डाउन फ्रंट है, रियर में मिलता है मोनोशॉक फ्रंट सस्पेंशन है यहाँ पे शोवा का, जिसकी की प्रॉपर मार्किंग भी यहाँ पे मिल जाती है। थर्टी सेवन एम एम के अराउंड अराउंड इसका जो एक थिकनेस है वो रहेगा। Front mudguard dual tone, matte black, matte grey या फिर मैट ब्लैक या और एक आपका पीछे वाला पार्ट मैट ब्लैक में आ जाएगा। एबीएस का एक स्टिकर मिल जाता है क्योंकि सिंगल चैनल एबीएस के साथ बाइक अवेलेबल रहता है। इस टाइप से फ्रंट में मिलता है अपने को निसिन ब्रेकिंग के साथ पेटल डिस्क 276 mm का, दो सौ छिहत्तर mm सिंगल चैनल एबीएस यहाँ पे अवेलेबल रहता है। फ्रंट टायर की ग्रेडिंग देखते हैं तो टायर का सेटअप ना काफ़ी अच्छा मिल जाता है अपने को हॉर्नेट में। फ्रंट टायर है 110 सेक्शन का, रियर भी काफ़ी अच्छा भी रियर का अपन लोग आगे चल के देखते हैं वन टेन सेवेंटी सेवनटीन ये आपका फ्रंट टायर की ग्रेडिंग रहने वाली है। इस टाइप से टायर का पैटर्न और ये रहा आपका अलॉयज़ का शेप। स्लीपर क्लच भी यहाँ पे मिल जाता है। क्लच का फील काफ़ी ज़्यादा लाइट है विथ ये रबर कवरिंग जो कि लुब्रिकेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। रियर व्यू मिरर सेम जैसे कि सारे ही लाइनअप में अवेलेबल रहता है स्कूटीज़ पे और बाइक पे, सेम यही आपका सेटअप रहेगा। ब्रेक लीवर ये रहा, निसिन की प्रॉपर मार्किंग आपको यहाँ भी मिल जाती है। साइड प्रोफाइल से देखते हैं तो सीट हाइट का इस बाइक के साथ कोई भी इशू नहीं होने वाला। सीट हाइट यहाँ पे टोटल मिलता है सेवन नाइन्टी एम एम का, सात सौ नब्बे एम एम का टोटल सीट हाइट है। स्प्लिट में ये सीट हो जाता है। सीट की कुशनिंग भी काफ़ी सॉफ्टर साइड पे ही देखने को मिलेगा। बॉडी कलर या फिर एक कहते हैं ग्लॉसी ब्लैक वाला जो पार्ट है ना, ये आपको सिर्फ फ्यूल टैंक वाले पैनल पे ही देखने को मिलेगा। इसके अलावा ओवरऑल यहाँ पे थोड़ा मैट सिल्वर या फिर मैट ग्रे वाला यूज़ ज़्यादा देखने को मिल जाता है। स्टिकरिंग देखते हैं तो रियर फेयरिंग पे एक छोटा पार्ट रेड वाला टच, Hornet 2.0 एक गो थ्रू वाला, ये रहा 2.0 और होंडा का थ्री डी एम्बलम यहाँ आ जाता है। इस टाइप से कुछ ये टेल सेक्शन अपना बनेगा। काफ़ी ज़्यादा यूज़ कार्बन वाला लेआउट यहाँ पे रहता है। टेल टाइडी का शेप काफ़ी अच्छा है। इस टाइप से एक्स शेप आपको टेल लैम्प मिल जाता है। हेलोजन में सिर्फ टेल लैम्प ही रहेगा। उसके अलावा ओवरऑल एलईडी का यूज़ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। होंडा की मार्किंग भी है। रियर टायर का पैटर्न ये रहा। टायर की ग्रेडिंग पीछे की 140 70 17, 140 सेक्शन, 110 सेक्शन। तो ये रहा अपना टायर का सेटअप। रेडियल ये नहीं है, आर सेवनटीन ये नहीं है, ये सिर्फ आपका 140 70 17 ही सेटअप रहने वाला है। रियर डिस्क ये रहा 220 एम एम का, 220 M M, Nissin braking front भी था और निसिन ही आपका रियर भी है। A B S single channel, इस टाइप से अपना अलॉयज का शेप, स्टिकरिंग एक स्ट्रिप वाला पार्ट आ जाएगा बॉडी कलर के अकॉर्डिंग, जैसे कि यहाँ पे रेड वाला यूज़ है। एम आर एफ ट्यूबलेस ये टायर रहने वाला है। टायर अगर एक पार्ट आ जाता है, रियर सस्पेंशन मोनोशॉक है मल्टीपल वेट एडजस्टमेंट के साथ, और बाइक का फ्रेम इतना ज़्यादा विजिबल नहीं है, बट यहाँ से आप लोग ये देख सकते हो प्रॉपर इसमें ही आपका फुट पैक्स भी इंस्टॉल्ड है। फुट पैक पे पिलियन के लिए कोई भी रबर कवरिंग अवेलेबल नहीं है, राइडर के लिए रबर कवरिंग अवेलेबल हो जाती है। और ये रहा आपका ब्रेक लीवर। इस टाइप से कुछ इंजन का लेआउट है। किक यहाँ पे नहीं है, ना ही C B two hundred X में, ना ही हॉर्नेट 2.0 में। इंजन मिल जाता है यहाँ पे one eighty four point four C C का four stroke S I engine, five speed gear box के साथ, 17.03 एच पी का पीक पावर और 15.9 एन एम का टोटल आपका यहाँ पे टॉर्क रहने वाला है। इस टाइप से एग्जॉस्ट का लेआउट है। हीट शील्ड ये मेटल में एक शॉर्ट एग्जॉस्ट वाला लुक मिलता है। हॉर्नेट 2.0 का राइड रिव्यू अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, वो आप लोग चेकआउट कर सकते हो। प्लस अदर कलर ऑप्शंस के वीडियो भी अपलोडेड हैं। सो मेरे नाम के आगे अगर हॉर्नेट 2.0 सर्च करोगे तो आपको सारे ही वीडियोस मिल जाएंगे। एक इंजन काउल आ जाता है, यहाँ भी स्टिकरिंग का थोड़ा यूज़ है और वही अपना मैट ग्रे वाला यूज़ है यहाँ भी आ जाता है। अपोजिट साइड प्रोफाइल कवर करते हैं। ये रहा अपने पास यूनिकॉर्न भी। सो, इस टाइप से कुछ राइडर पीओवी यहाँ पे रहता है। क्लच का फील काफ़ी ज़्यादा लाइट है। पास वाला एक स्विच ये रहा, high beam low beam indicator single buzzer में ऑन रहेगा। राइट साइड पर ज़्यादा अपना किल स्विच, हजार्ड यहाँ पे कंपनी से मिलता है तो हजार्ड का स्विच और स्टार्टर। ये रहा थ्रोटल, बार एंड ये आपको यहाँ पे मिलेगा मेटल में। सो, इस टाइप से कुछ अपोजिट साइड प्रोफाइल रहेगा। इंजन का लेआउट ये रहा। ये थोड़ा एक फिंस वाला पार्ट आ जाता है, सिल्वर वाला, जो कि लुक को काफ़ी इनहेंस कर देता है। दोनों ही गाड़ी में स्टैंड मिल जाते हैं, सेंटर स्टैंड भी, साइड स्टैंड भी। Side stand engine cut off के साथ, सिंगल हेड में गियर लीवर है, साड़ी गार्ड जो कि आप लोग रिमूव कर सकते हो, फुट रेस्ट नहीं है और चेन का सेटअप भी कंप्लीट आपका ओपन वाला ही रहने वाला है। फ्यूल टैंक इस टाइप से कुछ शेप है, सेंटर वाला पार्ट मैट ब्लैक, इग्निशन भी अपना फ्यूल टैंक पे ही रहने वाला है। ये रहा की, जैसा कि आपका शाइन 100 में भी रहता है, सी डी वन टेन में भी रहता है और लीवो में हुआ, शाइन में हुआ, एस पी में हुआ, यही सेम आपको की का लेआउट रेगुलर पैटर्न वाला यहाँ पे मिल जाता है। Charging port as such available नहीं है, वो चीज़ आप लोग आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवा सकते हो, बट हज़ार्ड मिल जाता है जिसके लिए आपको आफ्टर मार्केट जाना नहीं रहेगा। एक कार्बन वाला लेआउट आपको फ्यूल टैंक पे भी मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी है टोटल 12 लीटर का, 12 लीटर का टोटल आपका फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। एम I D कुछ इस टाइप से, बट अभी बाइक में बैटरी कनेक्टेड नहीं है।
तो इसलिए अपन स्टार्ट नहीं कर सकते। बाकी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव ये एम I D setup भी यहाँ पे अपना हो जाता है। Clock, gear indicator, trip meter, bike का रेंज भी और माइलेज भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे मिल जाता है अपने को टोटल 167 mm का, एक सौ सड़सठ एम एम का टोटल ग्राउंड क्लियरेंस है। और ये अपना साइड प्रोफाइल कुछ इस टाइप से बनता है। वीडियो भी डन कंप्लीट। कैसा लगा आप लोगों को वीडियो और कैसा लगा ये वाला कलर ऑप्शन कमेंट में ज़रूर से बता देना है। Glossy black, matte blue, matte grey या फिर मैट ब्लैक और एक मैट मरून, इस टाइप से टोटल अपने ये चार कलर ऑप्शंस हो जाते हैं। एक वीडियो बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए आने वाला है जिसमें कि होंडा की सभी बाइक्स की लेटेस्ट प्राइस लिस्ट अपन लोग कवर अप करने वाले हैं। तो उस वीडियो के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लेना। इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए यूजफुल रही हो तो एक लाइक ज़रूर से कर देना है और अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो आप लोग शेयर भी ज़रूर से कर सकते हो। करते हैं वीडियो एंड और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ कल रात नौ बजे। तक के लिए ध्यान रखो खुद का भी, घर वालों का भी और आपकी गाड़ियों का भी। Take care, bye bye.